जब भी हम लोग ऑनलाइन पैसा कमाने के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यूट्यूब का ही नाम आता है। यूट्यूब से आज के समय में लोग घर बैठे ही अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। सबसे अच्छी बात की यूट्यूब पर आप घर बैठे ही मोबाइल से वीडियो बनाकर फ्री में ही अपलोड कर सकते हैं। इसका यूट्यूब आपसे कोई पैसा नहीं लेता, बल्कि इसके बदले में यूट्यूब आपको पैसा देता है। कितना अच्छा काम है कि सिर्फ वीडियो बनाकर डालो और पैसा कमाओ। कुछ लोग तो सिर्फ अपने दिन भर के काम को ही रिकॉर्ड करके उसकी अच्छे से एडिटिंग करके यूट्यूब पर अपलोड कर देते हैं, जिसे हम Vlogging कहते हैं। ऐसा करके लाखों रुपए कमाते हैं। एक नए यूट्यूबर्स के लिए सबसे बड़ी समस्या यह है कि उसे शुरुआत में 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम पूरा करना होता है और उसके बाद ही उसका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज होता है। यूट्यूब चैनल मोनेटाइज होने के बाद उसकी यूट्यूब पर कमाई शुरू होती है। शुरू में किसी भी यूट्यूबर्स को 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने में बहुत समय लगता है और इसी कारण बहुत सारे यूट्यूबर्स यूट्यूब छोड़ भी देते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनका कोई एक वीडियो वायरल हो जाने पर उनके वॉच टाइम और सब्सक्राइबर्स दोनों पूरे हो जाते हैं, पर ऐसा सबके साथ नहीं होता है। आइए जानते हैं कि हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हम 1000 सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द फ्री में कर सकें। सभी नए यूट्यूबर्स यूट्यूब पर जब भी चैनल बनाते हैं तो उनके गोल्स बहुत बड़े होते हैं और उम्मीद भी बहुत ज्यादा होती है। यही हम लोगों की सबसे बड़ी गलती है। हम जिनसे इंस्पायर होकर यूट्यूब चैनल बना रहे हैं, हमें उनके पुराने वीडियोस देखनी चाहिए, जिससे हमें पता चलेगा कि उन लोगों को भी शुरू में सब्सक्राइबर और व्यूज नहीं मिलते थे। सबसे महत्वपूर्ण काम जो आपको करना है कि आप लोगों को छोटे छोटे टारगेट बनाने हैं, जिससे कि आप लोगों को कभी भी हताशा नहीं होगी। टारगेट शुरू में छोटे रखेंगे तो अचीवमेंट मिलेगी, जिससे आपको मोटिवेशन मिलेगा। हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दे ताकि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो आपको मिलते रहे। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी कर दे। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है अरुण कुमार, आपको आपने YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। आइए कुछ कुछ ऐसे Tips और ट्रिक्स के बारे में जानते हैं जिनको अप्लाई करके आप अपने YouTube के सब्सक्राइबर को बढ़ा सकते हैं। बहुत सारे सक्सेसफुल यूट्यूबर्स इन्हीं तरीकों का इस्तेमाल करते हैं। एक, make fresh content, high quality script. हर व्यक्ति को कुछ नया देखने या सुनने की चाहत होती है। आज के समय में YouTube पर लगभग हर टॉपिक पर वीडियोस बन चुके हैं, इसलिए आपको यह देखना है कि कौन सी टॉपिक अभी एकदम फ्रेश है यानी एकदम नई है। अगर आप फ्रेश टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो आपके वीडियो के वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसके लिए आप गूगल ट्रेंड का इस्तेमाल कर सकते हैं और वर्तमान में नए नए टॉपिक को खोज सकते हैं। दो, make video on trending topics. दुनिया में रोज नए नए चीजें हो रही है, आपको देखना है कि कौन सी चीज ऐसी है जो आजकल ट्रेंड में चल रही है। ऐसे ही टॉपिक्स को आपको सर्च करना है और उन्हीं पर वीडियोस बनाने हैं। अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो आपको जल्दी व्यूज मिलेंगे और आपके सब्सक्राइबर जल्दी बढ़ेंगे। अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल नहीं बनाया है और बनाने की सोच रहे हैं तो आप शुरुआत में जो टॉपिक न्यूज़ में या यूट्यूब पर चल रहा है उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर ज़्यादा वीडियोस बनाए, इससे आपको सब्सक्राइबर और व्यूज दोनों जल्दी मिलेंगे। तीन, make video length under five minutes.
आज का समय छोटे वीडियोस देखने का है, बड़े वीडियोस कम ही देखे जाते हैं। एक बार जब कोई यूट्यूबर फेमस हो जाता है तब लोग उसके बड़े वीडियोस भी देखते हैं, पर शुरुआत में आप छोटे वीडियोस बनाकर अपलोड करें। अगर आपके वीडियो का समय पाँच मिनट या उससे कम होगा तो लोग आपका पूरा वीडियो देखेंगे और इससे यूट्यूब को भी लगेगा कि लोग आपके वीडियोस पसंद कर रहे हैं और वह आपके वीडियोस को और लोगों को भी सजेस्ट करेगा। इसलिए शुरुआत में हमेशा छोटे वीडियोस पर फोकस करें जिससे आपके सब्सक्राइबर बढ़ने लगेंगे। चार, use top quality trailers and end screen. First impressions is last impressions, यही मार्केटिंग का सबसे बड़ा नियम है। आपका वीडियो आपका एक प्रोडक्ट है जिसे आपको यूट्यूब के माध्यम से लोगों तक पहुंचाना है। इसके लिए आपको अपने वीडियो के कंटेंट के साथ साथ वीडियो के ट्रेलर यानी शुरुआत के कुछ सेकंड अच्छे से प्रोफेशनल तरीके से बनाने चाहिए, जिससे कि आपके ऑडियंस को यह लग जाए कि वह एक अच्छा क्वालिटी का कंटेंट देखने जा रहे हैं और शुरू में ही वह सब्सक्राइब का बटन दबा दें। जब आप वीडियोस खत्म कर रहे हो ठीक उसी समय आपको एक अच्छा सा एंड स्क्रीन यानी कि जिस प्रकार वीडियो को प्रोफेशनल लोग समाप्त करते हैं उसी प्रकार से वीडियो को बनाकर समाप्त करें, जिससे कि लोग जाते जाते आपके वीडियो को सब्सक्राइब करते हुए जाए। पाँच, thumbnails can make big difference. जो दिखता है वही बिकता है, कम से कम यूट्यूब में तो ऐसा ही होता है। आपने अगर बहुत अच्छा वीडियो बना भी लिया लेकिन लोग वीडियो को नहीं देख रहे हैं तो फिर ऐसे वीडियो का क्या फायदा, सारा मेहनत बेकार। अपने वीडियो के थंबनेल को अट्रैक्टिव, आकर्षित बनाए। हमेशा ऐसे शब्द का इस्तेमाल करें जिससे कि लोग आपके वीडियो पर क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाए। उदाहरण के लिए आप दूसरों के थंबनेल्स को देख सकते हैं, वह किस प्रकार से थंबनेल बना रहे हैं जिससे कि उनके वीडियोस पर मिलियंस में व्यू आ रहा है और सब्सक्राइबर्स भी बढ़ते जा रहे हैं। उसी प्रकार से आप भी थंबनेल बनाएं। थंबनेल्स बनाने के लिए सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है या वेबसाइट है कैनवा डॉट कॉम। मैंने कैनवा का ऐप डाउनलोड करके रखा है और उसी से थंबनेल बनाता हूँ। इससे थंबनेल बनाना बहुत ही आसान हो जाता है, आप भी कोशिश करके देखें। छह, request your viewer to subscribe to your channel. अगर आपने एक अच्छा वीडियो बनाया है, आपको विश्वास है कि लोग आपके वीडियो को जरूर पसंद करेंगे, तो आप अपने वीडियो के शुरू में या बीच में अपने दर्शकों से आपके चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोले। अपने दर्शकों से बोले कि आपके सब्सक्राइब करने से आपको मोटिवेशन मिलेगा और आप और भी बेहतर कर पाएंगे। इस प्रकार से दर्शकों को बोलने से बहुत सारे आपके दर्शक जरूर आपके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ऐसा बहुत सारे लोग करते भी हैं, इसलिए आप जब भी कोई वीडियो बनाए तो अपने दर्शकों को आपके चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए निवेदन रिक्वेस्ट करें। सात, upload videos consistently on YouTube. YouTube पर चैनल बनाना बहुत आसान है, यूट्यूब पर वीडियो बनाना भी आसान है, पर यूट्यूब पर कंसिस्टेंट यानी निरंतर वीडियो बनाकर अपलोड करते रहना यह थोड़ा मुश्किल काम है। यहीं पर बहुत सारे यूट्यूबर्स गलती करते हैं जिसके कारण उनके सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर आपके चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है तो वह चाहता है कि आप इस तरीके कंटेंट और बनाएं। अगर आप कंटेंट कम अपलोड करेंगे तो लोग आपके चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। ज़्यादा वीडियोस बनाने से यूट्यूब आपके वीडियोस को ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएगा, जिससे आपको ज़्यादा सब्सक्राइबर्स और वॉच टाइम दोनों मिलेंगे। आप चाहे तो एक हफ्ते का शेड्यूल, शेड्यूल बनाकर काम कर सकते हैं और उसी शेड्यूल के हिसाब से वीडियो अपलोड करते रहिए। अगर आपने निर्णय लिया है कि आप हफ्ते में चार वीडियोस अपलोड करेंगे तो आप चार वीडियोस ही अपलोड करें।
इससे यूट्यूब को लगेगा कि आप कंसिस्टेंट हैं और आपके सब्सक्राइबर भी आपके वीडियोस का इंतजार करेंगे। आठ, reply every comments of your videos. शुरुआत में किसी भी यूट्यूबर्स के पास ज़्यादा कमेंट नहीं आते हैं, लेकिन जो भी कमेंट आ रहे हैं अगर आप उनका अच्छे से जवाब देते हैं और उनके समस्या का समाधान करते हैं तो यही लोग आपके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। जरूरी नहीं कि जिसने कमेंट किया हो या जिसने आपका वीडियो देखा हो उसने आपके चैनल को सब्सक्राइब भी किया हो, इसलिए हर कमेंट का अच्छे से जवाब देने का प्रयास करें ताकि वह आपके जवाब से खुश होकर आपके चैनल को सब्सक्राइब भी करें। इससे भी आपके साथ साइबर बढ़ेंगे। अपने व्यूअर के कमेंट पर हमेशा अच्छा रिप्लाई करें। नौ, पेड प्रमोशंस में इंक्रीज योर सब्सक्राइबर्स फास्ट। अगर आपको अपने कंटेंट पर भरोसा है, साथ ही आपके अंदर धैर्य भी है तो आपके सब्सक्राइबर्स जरूर बढ़ेंगे, पर उसमें थोड़ा समय लग सकता है। लेकिन अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं है और आप चाहते हैं कि आपके सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द बढ़ जाए तो उसके लिए आपको पेड प्रमोशंस का सहारा लेना होगा। पेड प्रमोशंस यानी कि आपको गूगल एड्स के जरिए आपके वीडियो को प्रमोट करना होगा, जिससे कि यूट्यूब आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखाना शुरू कर देगा। इसके बदले में आपको कुछ पैसे खर्च करने होते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसा करके अपने सब्सक्राइबर्स बढ़ाते हैं। यह एड्स बहुत महंगे भी नहीं होते। दस, identify your videos which get more views. आपने अगर 10 माइनस पंद्रह वीडियो बना लिए हैं तो जाहिर सी बात है उनमें से कुछ वीडियोस पर आपके ठीक ठाक व्यूज आए होंगे। आपको ऐसे वीडियो को देखना है जिस पर आपके दूसरे वीडियो की तुलना में ज़्यादा व्यूज है। आपको उसी प्रकार के कंटेंट ज़्यादा क्रिएट करने हैं जिससे कि आपको ज़्यादा व्यूज़ मिले और आपके ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़े। ऐसा करने के लिए आपको शुरुआत में जल्दी जल्दी वीडियोस अपलोड करने होंगे। आपको थोड़ा अपने वीडियोस पर रिचार्ज करना होगा जिससे आपको यह पता चल सके कि किस प्रकार के वीडियोस को लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। ग्यारह, use popular hashtags and tags in video description. Videos बनाना तो हम सभी जानते हैं, लेकिन सिर्फ वीडियो बनाकर अपलोड कर देने से काम पूरा नहीं होता है। जब तक कि वीडियो का डिस्क्रिप्शन अच्छे से ना लिखा हो। यूट्यूब चाहता है कि आप वीडियो के बारे में एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जरूर लिखें, इसलिए जब भी वीडियो बनाएं उसके बारे में शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जरूर लिखें और साथ ही अपने दूसरे सोशल साइट्स के लिंक भी दे दें जिससे कि लोग आपको दूसरी साइट्स पर भी फॉलो करें। अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैशटैग्स लगाना ना भूलें। आपके वीडियो से संबंधित जितने भी हैशटैग्स हैं और जो भी पॉपुलर हैशटैग्स हैं उन्हें भी डिस्क्रिप्शन में जरूर लिखें। डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद यूट्यूब स्टूडियो में जाकर अपने वीडियो के टैग्स जरूर लगाना चाहिए। जितने भी पॉपुलर और आपके वीडियो से रिलेटेड टैग्स हैं उनका इस्तेमाल करें जिससे कि यूट्यूब को पता चल सके कि यह वीडियो किस चीज के बारे में है। अगर आपने सही वायरल टैग्स लगा दिया तो आपका वीडियो भी वायरल हो सकता है। उसके बाद आपके सब्सक्राइबर और वॉच टाइम दोनों बहुत ही आसानी से बढ़ जाएंगे। इस तरह के हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks you.